हेलो एवरीवन, आज हम सुबह के लिए बहुत ही हेल्दी नाश्ता बनाएंगे, वो भी हल्का फुल्का। ये व्रत के लिए नाश्ता है, आप ज़रूर इस recipe को ट्राई करना। इसे बनाना बहुत इजी है। यहाँ पर मैंने एक कप Samaka chawal लिया है, इसे अच्छे से धो लेंगे हम। इस चावल को अच्छे से दो बार पानी से धो लेंगे। धोने के बाद इसका सारा पानी निकाल देंगे और इसे साइड में रख लेंगे। ये देखिए, इसे साइड में रख दिया है। अब एक गैस पर पैन चढ़ाएंगे। पैन में एक चम्मच घी डालेंगे। आप पीनट ऑयल का इस्तेमाल कर सकते हैं। घी को अच्छे से मेल्ट होने देंगे। अब इसमें डालेंगे तीन हरी मिर्च बारीक कट करके डाला है। आप जीरा खाते हैं व्रत में तो वो भी डाल सकते हैं। अब हम यहाँ पर डालेंगे मूंगफली। कच्ची मूंगफली का इस्तेमाल किया। मूंगफली और मिर्च को अच्छी तरह से हम ऑयल में फ्राई करेंगे। जब तक मूंगफली अच्छे से ब्राउन कलर की नहीं होती है तब तक हम इसे ऑयल में फ्राई करते रहेंगे। एकदम क्रिस्पी मूंगफली बन जाती है तो खाने में मज़ा बहुत आता है, इसलिए हम इसे अच्छे से क्रिस्पी बनाएंगे। ये देखिए, मूंगफली अच्छे से भुन गई है, इसका कलर भी चेंज हुआ है। अब इसमें डालेंगे हम एक आलू। आलू को अच्छी तरह से कद्दूकस किया है। अगर आप चाहें तो आलू उबला हुआ भी डाल सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पर kaccha aalu का इस्तेमाल किया है। साथ ही हम इसमें डालेंगे दो कप पानी। एक कप Samaka chawal के लिए दो कप पानी एकदम परफेक्ट मेजरमेंट है। पानी को हम हल्का सा उबाल आने देंगे। अब इसमें डालेंगे हम one tablespoon coconut powder. Coconut powder का स्वाद बहुत ही बढ़िया आता है इस recipe में। फ्रेंड्स, आपके पास है तो ज़रूर डालिएगा। अब स्वाद अनुसार नमक डाल के इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। अब हमने Samaka chawal का अच्छी तरह से धोकर साइड में रख लिया था, वो भी इसमें डाल लेते हैं। इसे डालकर अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं और गैस की फ्लेम लो कर लेते हैं। लो हीट पर इसे अच्छी तरह से हम पकाएंगे। इसे पकाने में ज़्यादा देर नहीं लगती है, बस ये recipe पाँच मिनट में बनकर तैयार हो जाती है। मैंने कढ़ाई पर ढक्कन रख लिया है। अब गैस की फ्लेम हमने लो भी कर ली है। ये देखिए, इसे हल्का से एक दो बार चलाएंगे हम। अच्छी तरह से चावल फूल गए हैं। इसका स्वाद भी बहुत बढ़िया आता है और खाने में बहुत ही ज़्यादा हल्का फुल्का है। आप इसे सुबह के टाइम जल्दी जल्दी में बनाकर खा सकते हैं। व्रत के लिए बहुत ही बढ़िया recipe है। चलिए हम इसे फिर से ढक्कन रख लेते हैं। अब हम दो मिनट तक ऐसे रखेंगे इसे। दो मिनट के बाद चेक करेंगे, चावल अच्छी तरह से फूल गए। अब हम हल्का सा इसे मिक्स करेंगे और फिर से इसे ढक्कन रखेंगे। गैस की फ्लेम बंद कर देंगे और एक मिनट के बाद हम इसे चेक करेंगे। ये देखिए, अब हम इसे सर्विंग प्लेट में निकालते हैं। एकदम खिला खिला चावल बन चुका है। आप इसे व्रत में ज़रूर बनेगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि हर दिन आपको ऐसे नए नए वीडियो देखने के लिए मिल जाएंगे, वो भी फ्री में। चलिए कल फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ।